अगर आप अदबी दुनिया के कामों को पसंद करते हैं और हमारी मदद करना चाहते हैं तो नीचे दी हुई अकाउंट डिटेल्स के ज़रिए कर सकते हैं। अब आप दुनिया भर की कहानियों के उर्दू हिंदी तर्जुमे सुनने के लिए हमारा नया चैनल Tarjuma भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ साथ अदबी दुनिया को स्पॉटिफाई और गाना जैसी एप्लीकेशंस पर भी सुना जा सकता है। शुक्रिया। Akhtar Raza Saleemi का novel Jandar. AdbiDuniya की यह काविश उर्दू के मशहूर शायर सरवत हुसैन के नाम है। नॉवेल का इंतसाब वसी हैदर के नाम। टुक देख नहीं तो बहुत अफसोस रहेगा, हम लोग गुजरते हुए मंजर की तरह हैं। मुझे यकीन है कि जब पाँव फटेगी और रोशनी की किरणें दरवाजे की दर्जों से अंदर झांकेंगी तो पानी सर से गुजर चुका होगा और मेरी सांसों का ज़ेरो बम, जो इस वक्त जंदर की कूक और नदी के शोर से मिलकर एक करबा में समा बांध रहा है, कायनात की अथाह गहराइयों में गुम हो चुका होगा और पीछे सिर्फ बहते पानी का शोर और जंदर की उदास कूक ही रह जाएगी, जो उस वक्त तक सुनाई देती रहेगी जब तक जंदर के पिछवाड़े मौजूद मादूम होते रास्ते पर से गुजरते हुए किसी शख्स को अचानक मेरा ख्याल ना आ जाए और वो यूं ही बगैर किसी पेशगी मंसूबे के महज मेरा अता पता करने जंदर के सहन को इस उजाड़ रास्ते से मिलाने वाले सात कदमी जीने पर से उतरता हुआ जंदर के दरवाजे तक ना आ जाए। यह दरवाज़ा जिसे मैं रात को सोने से पहले हमेशा अंदर से कुंडी लगा दिया करता था, आज इसे बंद करते हुए मैंने एहतियातन कुंडी नहीं लगाई, क्योंकि मैं जानता हूं कि आज मेरी ज़िंदगी की आखिरी रात है और मेरे बाद इसे किसी मानूस या अनजानी दस्तक पर अंदर से खोलने वाला कोई नहीं होगा। मेरे बाद यहाँ आने वाला पहला शख्स कौन होगा? ये सवाल मेरे जहन में पहली बार आज से पैंतालीस दिन पहले उस वक्त उभरा था जब मैंने अपनी और जंदर दोनों की ज़िंदगी की आखिरी चोंग पीस कर घूमते पाट के साथ लगी लकड़ी की वो कील खींची थी, जिसके खींचने से जंदर का ऊपर वाला पाट अपनी जगह से थोड़ा सा ऊपर उठकर मामूल से दुगनी रफ्तार में घूमना शुरू कर देता है और उसकी सुरीली गूंज यकदम एक उदास कूक में बदल जाती है। अगरचे पिछले चार पाँच माह से जंदर पर आने वाली चोंगें बतदरीज कम होती चली गई थीं और इस दौरान में कुछ दिन तो ऐसे भी आए कि सारा सारा दिन कोई चोंग नहीं आई और जंदर का ऊपर वाला पार्ट अपनी मामूल से दुगनी रफ्तार में घूमता, अपने पार्ट घिसाता और मेरे वजूद में लगी कर्ब की दीमक को मज़ीद रिस्क फराहम करता रहता। लेकिन न जाने क्यों मेरे अंदर के सन्नाटे से एक ऐसी आवाज़, जिसे मैं कानों से नहीं दिल के वसीले से सुनता, मुसलसल आती रहती थी कि चोंगों का ये तातुल आर्जी है।
अब इसे इत्तेफाक कहिए या मेरी पेशबीनी की सलाहियत कि मैं जैसा सोचता वैसा ही होता। एक दो दिन बाद एक मर्तबा फिर कोई ना कोई चोंग आ जाती और मैं उसे जंदर के खारे में उंडेल कर जो ही लकड़ी की कील नीचे गिराता, जंदर की उदास कूक सुरीली गूंज में तब्दील हो जाती और मेरे मुजमहिल बदन में सेरों खून दौड़ जाता। अभी मैं उसे पीस ही रहा होता कि कोई ना कोई और चोंग भी आ जाती और एक मर्तबा फिर ये सिलसिला बहाल हो जाता। लेकिन 45 दिन पहले की जिस उदास शाम का मैं जिक्र कर रहा हूँ, उस दिन आखिरी चोंग पीस कर पिसा हुआ आटा समेट कर बोरी में डालने के लिए मैंने बोरी की तरफ हाथ बढ़ाया ही था कि मुझे महसूस हुआ कि मैं अपनी और जंदर दोनों की ज़िंदगी की आखिरी चोंग पीस चुका हूँ। फिर जूं ही मैंने लकड़ी की कील खींची और जंदर की सुरीली गूंज उदास कूक में तब्दील हुई, मुझे इस बात का भी यकीन हो गया कि मौत, जिसे मेरी पैदाइश के साथ ही मेरे वजूद में रख दिया गया था और जो कुछ रोज़ पहले तक मुझे बहुत दूर से आने वाली आवाज़ों जैसी लगती थी, अन करीब मेरा काम तमाम करने वाली है। तब यह ख्याल कि मेरे बाद यहाँ आने वाला पहला शख्स कौन होगा, बिजली के एक कौंधे की तरह मेरे दिमाग में लपका था और अगले ही लम्हे मेरी आंखों के सामने कई इंसानी चेहरों के खदो खाल आपस में यूं गडमड हुए थे कि मैं किसी भी चेहरे को अपने दिमाग में तस्वीर नहीं कर पाया था। अगर मैं अपने गुज़श्ता तजर्बे को मद्देनज़र रखते हुए फ़हम आम्मा का सहारा लेता तो मेरे पास ऐसा सोचने की कोई माकूल वजह नहीं थी, लेकिन उस रोज़ जब मेरे अंदर के सन्नाटे को किसी आवाज़ ने नहीं पाटा तो मैं समझ गया कि मैं अपनी और जंदर दोनों की ज़िंदगी की आखिरी चोंग पीस चुका हूँ। उस दिन ज़िंदगी में पहली बार ये राज मुझ पर मुनकशिफ हुआ कि जहन में आने वाले किसी ख़याल को न तो रोका जा सकता है और न ही बदला। अलबत्ता मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता कि आया मेरी सोच ने चोंगे लेकर आने वालों के रुख तब्दील कर दिए थे या उनके तब्दील शुदा रुखों को मेरी पेश बीनी की सलाहियत ने पहले ही भांप लिया था। मैंने अपने बचपन में बुज़ुर्गों से सुना था और अब गुज़श्ता 45 दिनों से हर लम्हे ख़ुद भी इस तजर्बे से गुज़र रहा हूँ कि जब आदमी मरने के करीब होता है तो उसके वो खुफ्ता हवास जिन्हें उसने सारी ज़िंदगी काम में नहीं लाया होता, मौत की आहट से जाग उठते हैं और उसे अपनी मौत के हवाले से पेश आमदा हालात की खबर पहले ही से हो जाती है, लेकिन अपनी मौत के बाद रूनुमा होने वाले वाक़यात के बारे में वो सिर्फ अंदाजे ही लगा सकता है। यही वजह है गुज़श्ता 45 दिनों में जब से मैं अपनी माँ और मौत दोनों का हाथ अपने शानों पर महसूस कर रहा हूँ, मैंने अपनी मौत के बारे में उतना नहीं सोचा जितना कि उस आदमी के बारे में जो मेरे बाद यहाँ इस वीरान जंदर पर आने वाला पहला शख्स होगा। वो कौन होगा? इतने दिनों की सोच विचार के बाद भी मैं इस बारे में कुछ वसूख से नहीं कह सकता। हाँ, ये बात मैं पूरे वसूख से कह सकता हूँ कि मेरा बेटा राहिल नहीं होगा कि गुज़श्ता कायदे के मुताबिक अब उसकी वापसी जून में होना थी, यानी तकरीबन 3.5 माह बाद।
अभी दो माह पहले दिसंबर के तीसरे हफ्ते में जब वो अपने बीवी बच्चों के साथ गांव आया था तो कुछ देर के लिए मेरे यहाँ भी चला आया था और यहाँ इसी खाई किनारे जहां मैं अभी लेटा हुआ धीरे धीरे मौत की खाई में उतर रहा हूँ, यूं सर झुकाए बैठा रहा था जैसे उसे एक जंदरोई के बेटा होने पर शर्मिंदगी हो। जब वो जाने लगा था तो उसने हस्बे रिवायत मेरी जेब में कुछ रुपए भी ठूंस दिए थे, ये जानते हुए भी कि मुझे उनकी ज़रूरत नहीं। मुझे अच्छी तरह याद है कि जंदर की दहलीज पार करते हुए हमेशा की तरह उसने पीछे मुड़कर देखे बगैर कहा था कि अगर मैं उसके साथ शहर चलना चाहूँ तो उसे खुशी होगी। काश वो जान सकता कि मेरी खुशी यहीं रहने में है। वो साल में दो ही मर्तबा गांव आता था, जून और दिसंबर में, जब उसके बच्चों के स्कूल बंद होते और वो खुद दफ्तर से चंद दिनों की रुखसत ले लेता। रुखसत मंजूर होते ही वो बीवी बच्चों को साथ लेता और आबो हवा तब्दील करने यहाँ आ जाता। गांव आने से पहले वो गांव की मरकज़ी मस्जिद के खादिम को इत्तला कर देता, जो उस घर की जिसके सहन में उसकी माँ की डोली उतरी थी और जहाँ उसने बचपन के दिन गुजारे थे, सफाई सुथराई कर देता था। गर्मियों में तो वो अट्ठारह बीस दिन गांव में गुजारता कि मोतदल मौसम के बायस उसके बीवी बच्चे अपना वक्त यहाँ हंसी खुशी गुजारने के लिए हमा वक्त तैयार रहते, लेकिन सर्दियों में वो महज चार पाँच ही दिन यहाँ रुकता है कि उसकी बीवी बच्चे यहाँ की शदीद सर्दी ज़्यादा दिन बर्दाश्त नहीं कर सकते और उसके सर पर उनके बीमार होने का खदशा हर वक्त मंडलाता रहता था। हाँ, अगर उन दिनों बर्फ़ पड़ी होती तो वो उससे लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए एक दो दिन मज़ीद भी ठहर जाते कि जब तक बर्फ़बारी के बाद आसमान साफ ना हो और रातों को पड़ने वाली ओस मरी और गलियात के पहाड़ों की चोटियों से आने वाली यखबस्ता हवा से मिलकर बर्फ़ पर वो कोहरे की मोटी तह ना जमा दे जो उसे सख्त कर देती है, सर्दी का एहसास नहीं होता। लेकिन अब यहाँ बर्फ़ भी तो इतनी ही पड़ती है कि एक दो दिन ही में पिघल कर कुछ तो ज़मीन ही में जज्ब हो जाती है और कुछ झरनों, चश्मों, आबशारों और छोटे छोटे नालों से होती हुई इस नदी के पानी में आ मिलती है जिसमें मेरा ये जंदर इस वक्त कूक रहा है। सत्तर साल से ऊपर का होने के बावजूद मैं कभी इस बात का ठीक से अंदाज़ा नहीं लगा पाया कि ऐसे दिनों में जंदर के भारी पाटों को गरमाने में पिघली हुई बर्फ़ का कितना हिस्सा होता है, लेकिन बहरहाल होता ज़रूर है। इस बार चूंकि बर्फ़बारी दिसंबर के पहले ही हफ्ते में हो गई थी और उसके बच्चों की सर्दियों की छुट्टियां दिसंबर के तीसरे हफ्ते में हुई, इसलिए वो बर्फ़ से लुत्फ़ अंदोज़ न हो सके और गांव आने के बाद तीसरे ही रोज़ सुबह सवेरे वापस शहर चले गए कि उनके नाजुक बदन बर्फ़ ढलने के बाद पड़ने वाली उस कोहर की शिद्दत बर्दाश्त नहीं कर सकते थे जो ठहरे हुए पानी पर शीशे की एक ऐसी मजबूत तह जमा देती है जिस पर पांव रख कर मैं अपने बचपने में उसके नीचे मौजूद छोटी छोटी मछलियां देखा करता था।
अब कायदे के मुताबिक उसकी और उसके बीवी बच्चों की आमद जून ही में होना थी। यहाँ से वापसी पर दोनों मियाँ बीवी ने यकीनन यही मंसूबा बनाया होगा, लेकिन अब की बार उनका ये मंसूबा उस वक्त धरे का धरा रह जाएगा जब उन्हें इत्तला मिलेगी कि मेरी मौत वाक़ हो चुकी है। जब बज़रिया फ़ोन मेरे बेटे को उसके दफ्तर में मेरी मौत की इत्तला दी जाएगी तो वो यकीनन दफ्तर के ज़रूरी मामलात निपटा रहा होगा। ये भी मुमकिन है कि वो उस वक्त किसी अहम मीटिंग में हो और उसके ज़ाती स्टाफ में से कोई शख्स उसे ये इत्तला कागज़ पर लिख कर भिजवाए और उसे मीटिंग से उठकर आना पड़े। बहरहाल जैसे ही उसे ये इत्तला मिलेगी वो यकदम सकते में आ जाएगा। इसलिए नहीं कि उसके बाप की मौत वाक़ हो चुकी है, बल्कि इसलिए कि मुझे कफनाने दफनाने के लिए उसे हर हाल में यहाँ आना पड़ेगा, और वो भी अपने बीवी बच्चों समेत। सबसे पहले वो इसकी इत्तला अपने बॉस को देगा, जो उसका कंधा थपथपाते हुए उससे रस्मी ताज़ियती अल्फाज कहेगा। फिर वो फ़ौरन अपनी बीवी को फ़ोन करेगा, जिस पर यह खबर बिजली बनकर गिरेगी, और ये सोचकर उसका ब्लड प्रेशर यकदम हाई हो जाएगा कि अभी तो दो माह पहले गांव से होकर आए हैं, अब फिर जाना पड़ेगा, और फिर उस पर उठने वाले अखराजात इस पर मुस्तज़ाद। उसके घर में एक हंगामी हालत नाफिज हो जाएगी। बच्चों की स्कूल से गैर हाज़िरी एक अलग मसला होगी कि उनके इम्तिहानात भी सर पर होंगे, और ऐसे दिनों में उन्हें स्कूल से छुट्टी कराना किसी सूरत भी उनके मुस्तकबिल के लिए अच्छा नहीं होगा। फिर इस दुश्वार गुजार पहाड़ी रास्ते के सफ़र का तरद्दुद, और वो भी बग़ैर किसी पेशगी मंसूबे के। इस पर मुस्तज़ाद ये कि न चाहते हुए भी हर वक्त गमगीन रहने की अदाकारी करना पड़ेगी। उसकी बीवी के लिए सबसे बड़ा मसला गांव की वो औरतें होंगी जिनसे मिलते हुए उसे हमेशा घिन आती थी, लेकिन अब तो उसे उनसे बगलगीर होकर बाकायदा बैन भी करने होंगे, और उनके जिस्मों से आने वाली पसीने, गोबर और निस्वार की बिसांद उसे कई दिन तक चैन से सोने नहीं देगी। उनके बच्चे जो यहाँ आकर इंसानों से ज़्यादा पड़ोसियों के ढोल डंगरों से घुल मिल जाते हैं और बिल्ली और बकरी वगैरह के बच्चों को तो पकड़कर गोद में उठा लेते हैं, उनके लिए अलग से दर्द सर होंगे कि इस मसनूई सोगवार माहौल में जबकि उनके पास कई दिनों तक ताज़ियत के लिए आने वालों का तांता बंधा रहेगा, उन पर कड़ी नज़र रखना उनके लिए नामुमकिनात में से होगा। सबसे बड़ी मुसीबत तो ये होगी कि उसके दफ्तर के वो संगी साथी जिन्हें मरूब करने के लिए उसने अपने बाप दादा की दादागिरी के दिलचस्प किस्से सुनाए होंगे, और वो उसकी इज्जत और तौकीर एक आला अफसर से ज़्यादा एक आला हसब नसब रखने वाली शख्सियत के तौर पर करते रहे होंगे, उसके ना चाहते हुए भी ताज़ियत के लिए यहाँ आ जाएंगे, और वो गांव वालों की बातों से जो दबे लफ्ज़ों में पहले ही उसे इस हवाले से लान तान करते रहते हैं, किसी न किसी तरह तो जान ही जाएंगे कि उसका बाप एक जंदरोई था और उसकी मौत यहाँ बहने वाली एक नदी के वीरान जंदर में इंतहाई कसमपुरसी की हालत में हुई।
मुमकिन है उनमें से कुछ लोग तो जंदर देखने की ख्वाहिश का इजहार भी करें और उसके ना चाहते हुए भी जाए वकू पर पहुंच जाएं। इस सूरत हाल का सामना उसे कब करना पड़ेगा, इसका इन्हिसार इस बात पर है कि कब वो पहला शख्स जिसने गांव वालों को मेरी सर्द हो चुकी लाश के बारे में बताना है, यहाँ से गुजरते हुए बग़ैर किसी पेशगी मंसूबे के यूं ही इत्तेफाकन मेरा अता पता करने जंदर के सहन को उसके पिछवाड़े से गुजरते हुए उजाड़ रास्ते से मिलाने वाले सात कदमी जीने पर से उतरता हुआ ये दरवाज़ा, जिसे मैंने आज अंदर से कुंडी नहीं लगाई, खोलता है और मुझे मुर्दा हालत में पाता है। मैं इस बारे में कोई कयास आराई नहीं कर सकता कि उस वक्त मेरी लाश की हालत क्या होगी। मुमकिन है कल ही यहाँ से गुजरने वाले किसी शख्स को अचानक मेरा ख्याल आ जाए और वो जंदर के सहन में उतर कर दरवाजे से अंदर झांके और मेरी लाश को सही हालत में पाए। अगर वो परसों आया तो भी मेरी लाश सही सलामत ही होगी कि ये आग जो अभी आतिशदान में भड़क रही है और जिसके शोलों से निकलने वाली सफ़ेद व सुर्ख रोशनी ने मेरे वजूद समेत इस कमरे में मौजूद हर शय को साय का एतबार बख्श रखा है, मेरी मौत वाक़ होने तक मुकम्मल तौर पर बुझ जाएगी। और ये सर्दी जो इस वक्त नदी के मरकज़ी बहाव से हटकर रास में मौजूद खड्डों में ठहरे पानी पर आहिस्ता आहिस्ता कोहरे की एक मोटी तह जमा रही है, मेरी लाश को कम अज़ कम पचास घंटे ख़राब होने से बचाए रखेगी। लेकिन यह भी तो मुमकिन है कि अगले बीस दिनों में भी कोई ऐसा शख्स यहाँ से न गुजरे जो इत्तेफाकन मेरा अता पता करने जंदर के कमरे की तरफ आए। पहले तो मैंने कभी गौर नहीं किया कि उन लोगों को छोड़कर जो मेरे यहाँ दाने पिसवाने आया करते थे, यहाँ से और कौन कौन गुजरता है। लेकिन गुज़श्ता पैंतालीस दिनों से चूंकि मैं उस मुमकिना आदमी की तलाश में हूँ जिसने सबसे पहले मुझे मुर्दा हालत में पाना और गांव वालों को मेरी मौत के बारे में बताना है, इसलिए मैं यहाँ से गुजरने वालों पर बराबर नज़र रखे हुए हूँ। इस मुशाहिदे की रोशनी में मैंने अंदाज़ा लगाया है कि इस उजाड़ रस्ते से अब दिन में बमुश्किल चार पांच आदमी ही गुजरते हैं, जिनमें से कुछ तो बिल्कुल ही अजनबी होते हैं और सहन में मेरी मौजूदगी के बावजूद दुआ सलाम किए बगैर ही गुजर जाते हैं, और जो चेहरे मोहरे से मेरे शनासा होते हैं उनमें अक्सर मुझे पागल समझते हैं और मुझे ऐसी नज़रों से देखते हैं जैसे मैं अभी उन्हें काटने को दौड़ूंगा। और जो ऐसा नहीं समझते उनके साथ मेरा कोई ऐसा गहरा ताल्लुक़ नहीं कि फरवरी की धूप में जंदर के सहन में मेरी अदम मौजूदगी उन्हें खटके और वो मेरा अता पता करने जंदर के दरवाजे तक चले आएँ। ऐसा आदमी जो सहन में मेरी अदम मौजूदगी महसूस करके जंदर के दरवाजे तक आए, हफ्ते में बमुश्किल एक आधी यहाँ से गुजरता है। आखिरी शख्स पाँच दिन पहले जंदर के सहन में उतरा था और वो भी मेरा अता पता करने नहीं, अपनी खोई हुई बकरी के बारे में पूछने आया था। इसलिए यह भी मुमकिनात में से है कि मतलूबा शख्स अगले बीस बल्कि पच्चीस दिनों में भी यहाँ से न गुजरे।
ऐसी सूरत में मेरी लाश यकीनन गल सड़ चुकी होगी और कीड़े मकोड़े और चूंटियां जिनका रिस्क की तलाश में आना जाना वैसे भी यहाँ लगा रहता था, मेरी हड्डियों पर मौजूद मांस जो गुज़श्ता पैंतालीस दिनों में खाली घूमते जंदर की कूक की शिद्दत ने उनकी आसानी के लिए मेरी हड्डियों से अलहदा कर दिया है, अपना रिस्क बना चुकी होंगी। मैं अगरचे इस बारे में यकीन से कुछ नहीं कह सकता, मगर ज़्यादा इम्कान इस बात का है कि वो इस काम का आगाज़ मेरे चेहरे से करेंगी कि सर्दी की वजह से मरते हुए भी मेरा बाकी जिस्म इसी तरह रज़ाई में लिपटा होगा और यह नकाहत जिसका आगाज़ तो कई दिन पहले ही हो चुका था, मगर गुज़श्ता शाम से इसमें कुछ ज़्यादा ही तेज़ी आ गई है, मुझे इस काबिल नहीं छोड़ेगी कि आखिरी वक्त में मैं टांगों या जिस्म के किसी दूसरे हिस्से पर से रज़ाई खिसका सकूं। ज़्यादा करीन कयास बात तो यह है कि वो मुझे नोच कर ले जाने का आगाज़ मेरी आंखों के सफ़ेद हिस्से से करेंगी, जो उस वक्त तक मज़ीद सफ़ेद हो चुका होगा। पहले मरहले में आने वाली चूंटियों की टोली रज़ाई में लिपटे मेरे धड़ पर से सफ़र करती हुई जब जर्द हो चुके मेरे चेहरे तक पहुंचेगी तो उसे मेरी सफ़ेद आंखें आटे के मानिंद लगेंगी। टोली में मौजूद चूंटियां पहले तो अपने अपने छह पैरों में से दरमियाने पैरों को मजबूती से जमा कर खड़ी हो जाएंगी, फिर अगले दो पैरों को हरकत में लाकर मेरी आंखों का मांस खोदने और पिछले दो पैरों के ज़रिए उसे एक तरफ हटाने की कोशिश करेंगी। लेकिन थोड़ी ही देर की मेहनत मशक्क़त के बाद उन्हें अंदाज़ा हो जाएगा कि उन्हें खोदने की कोशिशें बेकार हैं। फिर वो अपने पैरों के बजाय अपने सर पर लगी ज़िंदा कैंची को अमल में लाकर उन्हें कतरना शुरू कर देंगी। इसी दौरान में वो एक नामालूम मवासलाती राब्ते के ज़रिए ज़ेरे ज़मीन अपने तारीक घरों में मौजूद बाकी साथियों को भी फ़ौरन आगाह कर देंगी और इत्तला पाते ही वहाँ मौजूद बेशुमार चूंटियाँ घरों के बरामदों में बेहिसो हरकत लटकी अपनी अपनी टोकरियों की तरफ दौड़ पड़ेंगी और उस वक्त तक अपनी नोकीली मूछों के ज़रिए उन्हें बार बार छूती रहेंगी जब तक वो ज़िंदा होकर हरकत न करने लगें। जो ही टोकरियां हरकत करेंगी उनके जबड़े खुल जाएंगे और उनके लबों से रस के कतरे टपकना शुरू हो जाएंगे। हर चींटी अपनी अपनी टोकरी का रस चाटते ही ताज़ा दम होकर मजदूरी करने मेरी तरफ चल पड़ेगी और उनका यहाँ आना जाना उस वक्त तक लगा रहेगा जब तक मेरे चेहरे पर मांस का एक भी रेशा बाकी है। सांप, छिपकलियाँ, लाल बेग और दूसरे कीड़े मकोड़े भी इस सिलसिले में उनका हाथ बटाएंगे, लेकिन उनमें से बेशतर ऐसे होंगे जिन्हें मेरे बासी गोश्त से ज़्यादा उन जिंदा चूंटियों से दिलचस्पी होगी। हाँ, जब कोई कीड़ा मकोड़ा किसी अजनबी जिन्स के कीड़े मकोड़े को जा दबोचेगा तो चूंटियों के हाथ भी कुछ ताज़ा गोश्त लग ही जाएगा और वो मेरे जिस्म को छोड़कर उसकी लाश पर पिल पड़ेंगी। उनमें से कुछ चूंटियां मेरे खुले हुए मुंह के रास्ते पेट की तरफ और कुछ नथनों के जरिए दिमाग की तरफ सफर करेंगी और मेरे दिमाग के पेचीदा ताने बाने को, जिन्हें बाबा जमालदीन की सुनाई हुई लोक दास्तानों और किताबों में पढ़ी हुई कहानियों ने और भी पेचीदा बना दिया है, यूं उधेड़ कर रख देंगी जैसे हाथों से बुनी स्वेटर को एक धागा खींचकर आसानी से उधेड़ लिया जाता है। मेरी याददाश्त को महफूज रखने वाले खुलिये तो यकीनन उनका रिस्क बन जाएंगे, लेकिन मैं उन हज़ारों किरदारों के अंजाम के बारे में कुछ नहीं कह सकता जिन्होंने कहानियों से निकल कर मेरी याददाश्त में पनाह ली थी, और न उन ख्वाबों के बारे में जिन्हें इस कायनात में सिर्फ मैंने देखा। चेहरे को छोड़कर जिस्म का निचला हिस्सा जो रज़ाई में लिपटा होगा, उसके उन चूंटियों और कीड़े मकोड़ों का रिस्क बनने की नौबत ही नहीं आएगी कि रुई की गरमाइश से उसमें आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद कीड़े पैदा होना शुरू हो जाएंगे, जो उस वक्त तक कुलबुलाते रहेंगे जब तक उन्हें मेरे तन का गल सड़ चुका मांस दस्तयाब रहेगा। जो ही यह मांस ख़त्म होगा, उनकी ज़िंदगी का भी इख्तिताम शुरू हो जाएगा और फिर उनकी गिरती लाशें भी बाहर से आए हुए कीड़े मकोड़ों और चूंटियों के काम आएंगी। ये भी मुमकिन है कि नदी के छोटे छोटे पुरसुकून तालाबों में मछलियों और मेंढकों की तलाश में मारे मारे फिरते ऊद बिलाव भी पानी से बाहर निकल कर जंदर की तरफ चल पड़े। अगर ऐसा हुआ तो रज़ाई में लिपटे मेरे वजूद को यूं ही बेकार गलने सड़ने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। ऊद बिलाव, जिनके तेज़ दांत काहू जैसे मजबूत दरख्तों की टहनियाँ काट कर नदी के बहाव के आगे बंद बांध कर पानी तालाबों की तरफ मोड़ देने में अपना सानी नहीं रखते, न सिर्फ रज़ाई को बल्कि मेरी हड्डियों से लिपटे मांस को भी बहुत कलील वक्त में चीर फाड़ कर रख देंगे। यूं यहाँ इस रज़ाई के नीचे हड्डियों का वैसा ही ढांचा रह जाएगा जैसा यहाँ से सात मील दूर कस्बे के सरकारी अस्पताल के कमरों में लटके इंसानी ढांचों की तस्वीरों में होता है। मेरे वजूद को ढांचे में तब्दील होने से सिर्फ इसी सूरत रोका जा सकता है कि वो मुमकिना आदमी परसों तक यहाँ से ज़रूर गुजरे। हाँ, एक दूसरी सूरत मेरी मौत के फ़ौरन बाद बिज्जू की आमद के इम्कान से भी वाबस्ता है, लेकिन मुझ जैसा आदमी भी जिसने सारी ज़िंदगी दास्तानों, लोक कहानियों, अफसानों और नॉवलों में बसर की और जो हमेशा अनहोनियों और माफौकुल फितरत वाक़यात को हकीकत के रूप में देखता चला आया है, उसकी सेहत के बारे में आज भी तज़ब्ज़ुब का शिकार है। बिज्जू के बारे में कहा जाता है कि ये कायनात की वाहिद मखलूक है जिसे इंसानी टखनों में धड़कती उस रग का पता होता है जिसे पकड़ने से मुर्दा उठकर चलना शुरू कर देता है। बाबा जमालदीन के बकौल अगर मुर्दे को दफनाने के बाद कब्र पर कांटेदार फुनिंगे न रखी जाएं तो आधी रात के वक्त बिज्जू इंसानी लाश की बू पाकर कब्रिस्तान में दाखिल होता है।
और अपने पंजों से कब्र खोद कर उसमें उतरता जाता है और लाश को उसी तंग सुराख में से घसीट कर बाहर निकालता है और फिर पाँव की तरफ से कफन फाड़ कर टखनों में मौजूद उस रग को पकड़कर मुर्दे को अपने साथ चलाकर अपने बिल में ले जाता है और अपनी बीवी बच्चों के साथ अगले तीन चार दिनों में उसे चट कर जाता है। मेरे इलाके के बहुत से लोग अब भी इस कहानी की सेहत पर ईमान रखते हैं और जो नहीं भी रखते वो भी सदियों से चले आ रहे रिवाज के मुताबिक अपने अजीज़ों की कब्रों को उसकी दस्त बुर्द से बचाने के लिए उन पर कांटेदार दरख्तों, खासकर जिंडी की फुनिंगे रखते हैं और ये फुनिंगे उस वक्त तक कब्र पर मौजूद रहती हैं जब तक उसे बाकायदा पक्का करने का बंदोबस्त नहीं कर लिया जाता या ये यकीन नहीं कर लिया जाता कि अब मुर्दा मुकम्मल तौर पर गल सड़ चुका होगा। अगर मैं भी इस कहानी की सदाकत पर ईमान रखने वालों में शामिल होता तो मुझे अपनी मौत के बाद यहाँ आने वाले उस आदमी के बारे में किसी किस्म का कोई तजस्सुस ना होता जिसके बारे में मैं गुज़श्ता पैंतालीस दिनों से मुसलसल सोच रहा हूँ। ऐसी सूरत में जो ही मौत मेरी ज़िंदगी पर फतह पाती, मेरी ताज़ा लाश की मखसूस बू, जिसे सूंघने की सलाहियत सिर्फ बिज्जुओं को हासिल है, नदी के पानियों पर तैरती हुई उनके बिलों में जा घुसती और वहाँ से एक साथ इतने बिज्जू निकल आते कि उन्हें ना तो मेरी कब्र खोदने का तरद्दुद करना पड़ता और ना ही मुझे साथ ले जाने के लिए उस रग को तलाश करना पड़ता जिसके बगैर वो आम हालात में लाश को साथ नहीं ले जा सकते। अव्वल तो वो सब मिलकर मुझे यहीं चट कर जाते और अगर वो मुझे साथ ले जाने की कोशिश करते तो भी सब मिलकर आसानी से घसीट कर ले जाते। लेकिन मुझे अफसोस है कि मैं एक पुरतखय्युल आदमी होने के बावजूद भी इस पर यकीन नहीं कर पा रहा और मेरा ईमान है कि आदमी जैसा सोचता है उसके साथ वैसा ही पेश आता है। सो हड्डियों का खौफनाक ढांचा बनना शायद मेरा मुकद्दर बन चुका है। यही वजह है कि मेरे दिमाग की सुई अब भी उसी आदमी पर अटकी हुई है जिसने सबसे पहले मुझे मुर्दा हालत में पाना और गांव वालों को मेरी मौत की इत्तला बहम पहुंचाना है। अगर यहाँ आने वाले उस पहले मुमकिना शख्स ने आने में वाकई इतनी देर कर दी तो उसे इसकी सज़ा शदीद खौफ और दहशत की सूरत में भुगतना पड़ेगी। वो जूं ही मुझे मिलने के इरादे से सात कदमी जीने पर कदम रखेगा, मेरे गल सड़ चुके ढांचे से उठने वाली बदबू का हल्का सा भपका उसका इस्तकबाल करेगा। ये बदबू मरे हुए चूहे की बदबू से कुछ ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं होगी। जैसे ही बदबू का भपका उसके नथनों में दाखिल होगा, वो इर्द गिर्द नज़रें दौड़ाएगा कि मबादा उसका पाँव अनजाने में किसी चूहे की लाश पर पड़ जाए। इतने में वो आखिरी जीने पर पाँव रखकर सहन में दाखिल हो चुका होगा और बदबू इतनी तेज़ हो चुकी होगी कि वो बेइख्तियार अपना कोई सा भी एक हाथ उठाकर अपने मुंह के करीब ले जाएगा और शहादत की उंगली और अंगूठे से अपने दोनों नथने यूं बंद कर देगा जैसे वो जंदर के सहन के बजाय नदी के गहरे पानी में उतर रहा हो और पानी उसके मुंह और नाक को छूने लगा हो। वो गोता लगाने के से अंदाज में यूं ही अपने हाथ से मुंह और नाक ढांपे आगे बढ़ेगा और बाएं मुड़कर जैसे ही दरवाज़ा खोलेगा, बदबू का एक ज़ोरदार भपका उसके ढांपे हुए मुंह और नाक के बावजूद उसके दिमाग में सरायत कर जाएगा। मेरे खौफनाक ढांचे पर पहली नज़र पड़ते ही उसके मुंह से बेइख्तियार एक खौफनाक चीख निकल जाएगी, जो इतनी ज़ोरदार होगी कि उसके नथनों और मुंह को ढांपा हुआ उसका हाथ सांस की नली से आती हुई हवा के ज़ोर से खुद ब खुद हट जाएगा। और जब यह चीख जंदर के बिल्कुल सामने बहती नदी के दूसरी जानिब मौजूद ऊंचे टीले से, जिस पर खड़े होकर गांव वाले अमूमन मुझे गांव में होने वाले किसी वाक़े की इत्तला एक बुलंद आवाज़े की सूरत दिया करते थे, टकरा कर पलटेगी और उसके कानों में गूंजेगी तो वो मज़ीद खौफजदा हो जाएगा। उस गूंज की शिद्दत इतनी तेज़ होगी कि कुछ लम्हों के लिए तो उसका दिमाग घूमता रहेगा। जब वो थोड़ा संभलेगा तो कमरे में दाखिल होने के बजाय एक ज़ोरदार झटके से, जैसे मेरे ढांचे ने उसे धक्का दिया हो, वापस सहन की तरफ पलटेगा और सहन में मौजूद उस थल्ले से टकराएगा जिस पर मैं गर्मियों की रातों में लेटकर जंदर के घूमते पाटों की सुरीली गूंज और शफाफ आसमान पर जगमग जगमग करते सितारों से बयक वक्त लुत्फ़ अंदोज़ हुआ करता था। थल्ले से टकराते हुए वो कुछ देर वहीं काहू के घने दरख्त के तने का सहारा लेकर रुका रहेगा, कुछ सोचेगा और फिर बगैर किसी ताखीर के मेरे गांव की राह लेगा, जो सामने वाले छोटे टीले के पीछे मौजूद ऊंची पहाड़ी के दूसरी तरफ वाक़ है। नदी उबूर करते हुए वो उन बड़े पत्थरों पर पाँव नहीं धरेगा जो बहती नदी के बीचों बीच गुजरने के लिए बतौर ख़ास रखे गए हैं, बल्कि वो पानी ही में छलांगे मारता हुआ सामने वाले टीले की तरफ भागेगा और ऐसा करते हुए उसके कपड़े मुकम्मल तौर पर भीग जाएंगे। मगर वो इसकी परवाह किए बगैर भागता चला जाएगा और चढ़ाई में भी यूं भागता जाएगा जैसे वो किसी मैदान में भाग रहा हो। टीले की चोटी पर पहुंचने तक उस यखबस्ता मौसम में भी उसका जिस्म पसीने में नहा चुका होगा। जो ही वो उस बड़ी चट्टान पर पहुंचेगा जिस पर खड़े होकर गांव वाले मुझे मुतवज्जा करने के लिए आवाज़ा बुलंद किया करते थे, उसका खौफ कदरे कम हो जाएगा। वो वहां कुछ देर रुक कर इत्मीनान का सांस लेगा, पीछे मुड़कर एक नज़र जंदर के कमरे पर डालेगा और नदी की नज़रों से ओझल हो जाएगा। अगर मेरी मौत बीस पच्चीस साल पहले यहाँ इसी सूरत में वाक़ होती तो मेरी लाश को इस तरह गलने सड़ने का कोई अंदेशा लाहक ना होता कि उन दिनों जंदर के पिछवाड़े से गुजरने वाला ये रास्ता, जो अब तकरीबन मादूम हो चुका है, खासा आबाद हुआ करता था और यहाँ से हर वक्त हत्ता के रात को भी लोग गुजरते रहते थे। उन दिनों गांव और उसके पीछे मौजूद वसी व अरीज सरकारी जंगल को कस्बे से मिलाने वाली सड़क नहीं बनी थी और जंगल से कस्बे तक जाने के लिए यही वाहिद रास्ता हुआ करता था। ये रास्ता जो अब इतना तंग हो चुका है कि यहाँ से गुजरने वाला बमुश्किल अपने कपड़ों को झाड़ियों में उलझने से बचाता है, तब खासा चौड़ा हुआ करता था। सरकारी नक्शे में ये अब भी जंगल से लेकर कस्बे तक पूरे ग्यारह फिट है, मगर अदम गुजरान के सबब इसके हकीकी वजूद सुकड़ कर फुट भर ही रह गया है। यूं तो यह रास्ता सदियों से मौजूद है और एक रिवायत के मुताबिक ये किसी दौर में कश्मीर को टैक्सिला से मिलाता था और नेपाल और हिंदुस्तान के दूर दराज इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले तालिब इल्म इसी रास्ते से गुजर कर टैक्सिला यूनिवर्सिटी में पढ़ने जाया करते थे। लेकिन इसे आज से कोई सदी भर पहले अंग्रेज़ों ने सरकारी जंगल में आमदोरफ्त के लिए हमवार किया था और इसकी चौड़ाई ग्यारह फीट मुकर्रर की थी। अंग्रेज़ अफसर अपने घोड़ों पर सवार होकर यहीं से गुजर कर जंगल का मुआयना करने जाते थे। बाबा जमाल दीन बताया करता था कि वो यहाँ से हर हफ्ते अंग्रेज़ अफसरों को गुजरते हुए देखा करता था, जो कभी कभार सुस्ताने के लिए यहाँ जंदर के पिछवाड़े मौजूद काहू के सदियों पुराने दरख्त के नीचे रुका भी करते थे। उनके साथ कुछ मकामी सिपाही भी होते थे जो घोड़ों के पीछे पीछे पैदल चल रहे होते थे। वापसी पर बाज़ दफ़ा उनके साथ वो मुलजिम भी होते जो सरकारी दरख्त बगैर परमिट के काटते हुए पकड़े जाते थे। उन मुलजिमों के दोनों हाथों में लोहे की हथकड़ियाँ होती, जिनके दूसरे सिरे घोड़ों की जीन में बंधे होते थे। नेकरे पहने मकामी सिपाही हाथों में डंडे लिए घोड़ों के साथ साथ उन्हें भी हाँक रहे होते थे। अफसरों के घोड़ों पर तो उन्हें डंडे बरसाने की जुर्रत नहीं होती थी। अलबत्ता जब कभी कोई भगोड़ा मुलजिम थक कर हाँपने लगता तो वो उस पर खूब डंडे बरसाते और अपने अफसरों की खुशनुदी का सामान करते। अंग्रेज़ों के यहाँ से चले जाने के बाद भी ये सिलसिला जारी रहा, इस फ़र्क के साथ कि अब घोड़ों पर अकड़ कर बैठने वाले अफसर भी वैसी ही रंगत के मालिक होते थे जैसे हथकड़ियाँ हाथों में डाले घोड़ों के पीछे पीछे घसीटे जाने वाले मुलजिम। हाँ, खाकी रंग की नेकरें पहने सिपाहियों की जगह अब टखनों को छूती खाकी रंग की पैंट और पूरे बाजुओं वाली शर्ट में मलबूस सिपाहियों ने ले ली थी। लेकिन यह सिलसिला कुछ ही साल चला। मेरे होश संभालने तक घोड़ों पर सवार गंदुमी रंगत के अफसर और पियादा सिपाही दोनों गायब हो चुके थे। अलबत्ता बगैर परमिट के दरख्त काटने वाले बदस्तूर यहाँ से गुजरते रहते थे, लकड़ी लदे खच्चरों और ऊँटों के साथ। सूरज गुरूब होने के बाद जैसे ही धुंधलका फैलता, उनके काफिले मशरिक में वाक़ कस्बे की तरफ से तुलू होना शुरू हो जाते और सूरज तुलू होने से पहले पहले यूं गायब हो जाते जैसे उन्हें रोशनी निगल गई हो। बाबा जमाल दीन ने, जो अंधेरे से खासा मानूस था और उन्हें अमावस की रातों में भी देख लिया करता था, मुझे बताया था कि उन्होंने अपने खच्चरों के नालों पर भी चमड़ा चढ़ा रखा होता था ताकि चलते हुए उनके कदमों की आहट न सुनाई दे सके। अलबत्ता वो लोग जो बाकायदा सरकारी परमिट लेकर दरख्त काटते थे, दिन के वक्त भी यहाँ से गुजरते रहते थे। ताहम गर्मियों के दिनों में ये भी अमूमन रातों ही को यहाँ से गुजरते थे। ये तादाद में बहुत कम थे।
ताहम उनकी निशानी ये थी कि उनके ऊँटों और खच्चरों के गलों में घंटियों के कींठे बंधे होते थे और जब उनका काफिला यहाँ से दो मील के फासले पर होता, सामने वाले टीले की चोटी पर बैठे हुए शख्स को उनकी टन-टन सुनाई देने लगती थी। अपनी नौजवानी के दिनों तक तो मैं भी उन्हें यहाँ से गुजरते देखता रहा था। मुझे ऊँटों के गले में पड़ी घंटियों की टन-टन बहुत भली लगती थी। मैं टन-टन की उन आवाज़ों से ज़्यादा से ज़्यादा लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए जंदर के खारे में बड़ी चोंग उंडेलता, जंदर का दरवाज़ा भेड़ता और नदी उबूर करके सामने वाले टीले पर मौजूद सबसे ऊंची चट्टान पर जा खड़ा होता और अपने कान जंगल की तरफ से आने वाले रास्ते पर लगा देता था, जहां से ऊँटों के गले में पड़ती घंटियों की आवाज़ दूर से भी बाआसानी सुनाई देती थी। जो ही ऊँटों के गले में टन-टन करती घंटियों की हल्की हल्की आवाज़ें मेरे कानों के पर्दों को छूती, मैं समझ जाता कि काफिला जंगल से निकलकर उस मोड़ पर आ पहुंचा है जहां से जंगल के बीचों बीच बहने वाली छोटी नदी इस बड़ी नदी में आकर मिलती है। टीले पर मौजूद ये चट्टान एक ऐसा मकाम था जहां से जंदर की गूंज और ऊँटों के गले में टन-टन करती घंटियों की मध्यम आवाज़ की पिच एक जैसी मालूम पड़ती थी। जो ही यह काफिला उस मकाम पर पहुंचता जहां किसी दौर में इस इलाके के राजा का जंदर हुआ करता था, मुझे अपने जंदर की गूंज और नदी के बहते पानी का शोर उन ऊँटों के गले में पड़ी घंटियों की टन-टन में दबता हुआ महसूस होता और मैं भी इसी तनासुब से अपने कदम आहिस्ता आहिस्ता उतराई की तरफ बढ़ाना शुरू कर देता ताकि उन दोनों तरह की आवाज़ों के दरमियान वो तवाज़ुन बरकरार रख सकूं जो मेरी सरशारी को दो आतिशा कर देता था। जब काफिला जंदर से सिर्फ 200 कदम के फासले पर होता, मेरे कदम नदी के पानियों को छू रहे होते। मैं कुछ देर नदी के दरमियान मौजूद एक चट्टान पर खड़े होकर जंदर की गूंज और घंटियों की टनटन से लुत्फ़अंदोज़ होता। फिर जूं ही यह काफिला जंदर के पिछवाड़े पहुंचता और टनटन के तेज शोर में नदी की गूंज का दम घुटना शुरू होता, मैं भागकर जंदर के सहन में दाखिल हो जाता, जहां जंदर की गूंज टनटन के शोर से मिलकर ऐसा समा तश्कील देती कि मेरा धमाल डालने को जी चाहता। फिर जूं जूं काफिला आगे कस्बे की तरफ बढ़ता, टनटन की आवाज़ें बदस्तूर कम होना शुरू हो जाती, यहाँ तक कि उस मकाम पर जहां मगरिब से मशरिक़ की तरफ बहने वाली इस नदी का रुख अचानक शुमाल की तरफ मुड़ जाता है, यह आवाज़ें बिल्कुल मादूम हो जाती और मैं जंदर के खारे में नई चोंग उंडेल कर उसके सहन में मौजूद थल्ले पर लेट कर सोने की तैयारियां करने लगता। मगर ये सब भले वक्तों की यादें हैं, उन दिनों की जब सिर्फ मेरे ही नहीं, इस नदी में मौजूद हर जंदर पर चोंगों का इतना रश होता था कि सब के सब आठों पहर घूमते रहते थे।
उन दिनों गांव वालों में से अक्सर की गुजर औकात का वाहिद जरिया खेती बाड़ी होता था और अगर किसी साल कोई शख्स किसी वजह से बुआई न कर सकता तो उसे ज़मीन से बेवफाई का ताना दिया जाता था। यही वजह है कि उन दिनों वो लोग भी जिनका ज़रिया मुआश कुछ और होता, साल में दो मरतबा अपनी ज़मीन पर हल ज़रूर चलाते थे ताकि ज़मीन से बेवफाई के मुर्तकिब न हों। ख़ुद मेरा बाप भी, जिसकी गांव में ज़राई ज़मीन न होने के बराबर थी और उसके मुआश का तमाम तर इन्हिसार इस जंदर के घूमते पाटों पर था, साल में दो दफ़ा ज़रूर ज़मीन बीजता था। हालांकि रखवाली न करने की वजह से अव्वल तो ज़मीन में बीजा गया दाना परिंदे चुग जाते थे और अगर ज़मीन से कुछ फूट भी निकलता तो उसे अड़ोस पड़ोस के माल मवेशी तबाह करके रख देते थे। मैंने जब होश संभाला उसे हमेशा ज़मीन बीजते हुए ही देखा, कभी कटाई या गाही करते हुए नहीं पाया। ताहम इसके बावजूद जब बजरिया लेतरी गांव की फसल मुश्तरका तौर पर कट रही होती तो वो उसमें ज़रूर शिरकत करता। अगर उसके अपने खेतों में किसी साल फसल हो भी जाती तो वो उसे अपने छोटे भाई के हवाले कर देता, वही कटाई करा कर अपनी फसल के साथ उसे गाह लेता और भूसे समेत दाने भी खुद रख लेता। मगर अगली बार जब बुआई का मौसम आता तो मेरा बाप बतौर ख़ास स्कूल जाकर मेरी छुट्टी मंजूर कराता, मुझे चोंगों की तरतीब समझाता कि फ़लाँ चोंग के बाद फ़लाँ चोंग खारे में उंडेलनी है, और ख़ुद अपने अजीज़ों से बैल उधार मांग कर हल जोत लेता। वो जब सामने वाली पहाड़ी की चोटी पर मौजूद बड़े खेत में, जो अब एक अरसे से बच्चों के खेलने का मैदान बना हुआ है, बैलों को हंकारता तो उसकी आवाज़ मुझे यहाँ जंदर के सहन में भी वाज़ेह तौर पर सुनाई देती। फसलों, खासकर गंदम की कटाई और गाही के दिनों में वो लोग भी जो शहर में नौकरी या कारोबार कर रहे होते, रातों रात गांव आ जाते और सुबह सवेरे दरातियाँ उठाए लेतरियों में शमूलियत के लिए निकल खड़े होते। सब मिलजुल कर एक दूसरे की फसलें काटते, उन्हें ढोकर मकानों के सहनों और खलियानों में जमा करते और फिर बैलों की जोड़ियों के पीछे काहू की खुश्क फुनिंगे बांध कर उसे गाहते। मकई की कटाई के बाद गांव की औरतें मिलकर उसे छीलती और फिर मर्द रातों को भारी सोटे लेकर उसे कूटते और उनके दाने अलाहिदा करते। शायद यही मजबूरियां थीं जो लोगों को एक दूसरे से जुड़े रहने और मोहब्बत करने पर उकसाती थीं। ऐसे हालात में उन दिनों यहाँ मेरी मौत की सूरत में, जिसका सबब भी यकीनन मुख्तलिफ होता, सूरत हाल खासी मुख्तलिफ होती। सुबह काजिब के वक्त ही कोई ना कोई शख्स चोंग उठाए दरवाजे से, जो उसके दस्तक देने की कोशिश में खुद ब खुद खुल जाता, अंदर आ जाता। आराम से चोंग उतार कर एक तरफ रखता, अंधेरे में टटोल कर लालटेन तलाश करके उसे रोशन करता।
फिर ये सोचकर कि मैं गहरी नींद सोया हुआ हूँ, वो बाहर जाकर लकड़ियाँ उठा लाता, आग जलाकर कुछ देर हाथ तापता, चूल्हे के किनारे रखा घड़ा उठाकर बाहर सहन के साथ मौजूद क्यारी में उसका पानी उड़ेलता और सीधा उस चश्मे पर चला जाता जिसका पानी सर्दियों के दिनों में सवेरे सवेरे गर्म और गर्मियों के दिनों में ठंडा यख होता है। भाप उठते गर्म गर्म ताज़ा पानी से घड़ा भरता और वापस आकर चाय के लिए देगची चूल्हे पर चढ़ा देता। जब चाय तैयार हो जाती तो वो जगाने के लिए मुझे आवाज़ देता। दो तीन मुतवातिर आवाज़ों के बाद जब मेरे जिस्म में कोई हरकत न होती तो वो हाथों से हिलाकर जगाने के लिए मेरी तरफ लपकता और जो ही अपना हाथ मेरे सर्द हो चुके जिस्म से मस करता उसकी घिग्गी बन जाती और वो बेइख्तियार मेरी लाश से लिपट कर रोना शुरू कर देता। रो धोकर जब उसका गम कुछ हल्का होता तो वो अपने साफे से आंसू पोंछ कर पहले मेरी आंखें और फिर मेरा खुला हुआ मुंह बंद करता। कुछ देर तक मेरे चेहरे की तरफ देखता रहता, फिर बाहर दरवाजे की तरफ देखता जहां से रोशनी की किरणें अंदर आ रही होती। वो उठकर बाहर सहन में आ जाता और मेहनत मजदूरी के लिए कस्बे की तरफ जाने वाले लोगों को आवाज़ें देकर अपनी तरफ मुतवज्जे करता। वो उसकी रुहासी आवाज़ ही से अंदाज़ा लगा लेते कि कोई अनहोनी हो गई है और वो सब के सब उस अनहोनी के बारे में जानने के लिए जंदर के सहन की तरफ दौड़ लगा देते। उनमें से कई मेरे शनासा होते जो बारी बारी मेरी लाश से लिपट कर रोते। गम हल्का कर चुका शख्स जंदर के कमरे में पड़े पानी के घड़े उठाता और वहां खड़े कुछ दूसरे लोगों को भी चश्मे पर चलने का इशारा करता और वो इशारा पाते ही उसके साथ हो लेते। बाकी में से कुछ सहन के कोने में पत्थरों का चूल्हा बनाकर आग जलाने की तैयारियों में मसरूफ हो जाते। जो ही पानी भरकर लाने वाले वापस पहुंचते, पानी किसी बर्तन में डालकर चूल्हे पर चढ़ा देते। उनमें से एक शख्स काहू की टहनियां तोड़ने दरख्त पर चढ़ जाता और फिर सब मिलकर उन टहनियों से पत्ते अलाहिदा करके पानी में डालते। पानी उबलते ही वो उसे उतारते और मेरा जनाजा पाक करने लग जाते। इसी असना में उनमें से एक दो लोग मेरे गांव पहुंचकर मेरे अजीज़ों को मेरी मौत की खबर दे चुके होते और जब वो पहुंचते तो मेरे जनाजे को गुस्ल दिया जा चुका होता। नदी जोड़ियां में वाक़ मेरे इस जंदर की पौने दो सौ साला ज़िंदगी में पहली बार ऐसा हुआ है कि ये पैंतालीस दिन तक एक दाना भी पीसे बगैर मुसलसल घूमता रहा है और इसकी दर्द और यासियत भरी कूक ने न सिर्फ मुझे बल्कि इसके दरो दीवार को भी निढाल सा कर दिया। और अभी तो इसे उस वक्त तक इसी तरह घूमते रहना है जब तक उस पहले शख्स की यहाँ आमद नहीं हो जाती जिसने गांव वालों को मेरी मौत के बारे में मुत्तला करना है। मेरी कहानी की तरह इस जंदर की कहानी भी बहुत अजीब है। इसे मेरे दादा के दादा अहमद ख़ान ने अपने छोटे भाई मोहम्मद ख़ान के साथ मिलकर सिर्फ एक महीने के मुख्तसर अरसे में तामीर किया था। हालांकि इतना अरसा सिर्फ पानी के कट्ठे की खुदाई और नदी पर बंद बांधकर पानी मोड़ने के लिए भी नाकाफ़ी था। इस पर मुस्तज़ाद इसकी दीवारों की चुनाई में इस्तेमाल होने वाले ये देव कामत पत्थर, जिनमें से हर एक को धकेलने के लिए कम अज़ कम दर्जन भर आदमी दरकार हैं, उन्होंने तन्हे तन्हा न सिर्फ इन्हें धकेला बल्कि उठाकर एक दूसरे के ऊपर भी रखा। क्या आप बारह फुट लंबे और आठ फुट चौड़े किसी ऐसे कमरे का अंदाज़ा कर सकते हैं जिसकी अगली दीवार को छोड़कर बाकी तीनों दीवारें सिर्फ दो दर्जन के करीब पत्थरों से बनी हुई हों, यानी हर दीवार सिर्फ आठ बड़े पत्थरों पर मुश्तमिल हो। ये जो दरमियान में चंद छोटे मोटे पत्थर नज़र आते हैं, ये सिर्फ इन बड़े पत्थरों की सतह हमवार करने और इनकी दर्जों को भरने के लिए रखे गए हैं। इनकी चुनाई से दीवारों की ऊंचाई में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। इन पत्थरों की मखसूस गोलाई और शक्ल सूरत से यह अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं कि इन्हें नदी से निकाल कर उस किनारे तक लाया गया था। गोया अब जो पानी इनके नीचे से गुजर रहा है, पहले सदियों तक इनके ऊपर से गुजरता रहा होगा। गो इन्हें पानी से निकले और यहाँ दीवारों में नस्ब हुए पौने दो सौ साल से जायद का अरसा गुजर चुका है, लेकिन ये अब भी इसी तरह फिसलवा हैं जैसे पानी से निकलते वक्त थे, और ये फिसलाहट इन्हें छूकर अब भी बखूबी महसूस की जा सकती है। बहता पानी अपने रास्ते में आने वाले पत्थरों पर मौजूद खुरदुराहट को ख़त्म करके उनके वजूद में एक ऐसी फिसलाहट भर देता है जो मछली के बदन का खासा है। अगर आप आंख बंद करके अपना हाथ किसी ऐसे पत्थर पर फेरें जो एक तवील अरसे तक बहते पानी की जद में रहा हो, तो आपको यूं महसूस होगा जैसे आप किसी मछली के बदन पर हाथ फेर रहे हैं। इसी फिसलाहट ने मेरे दादा के दादाओं का काम आसान बनाया होगा और उन्हें इन भारी पत्थरों को नदी के बहते पानी से निकाल कर यहाँ लाने में आसानी रही होगी। अलबत्ता इन्हें एक दूसरे के ऊपर रखना एक ऐसा मरहला है कि जिसके बारे में सोचते हुए आदमी हैरान हुए बगैर नहीं रह सकता। लेकिन इस जंदर की नींव पड़ने के पीछे जो कहानी है वो इससे भी ज़्यादा हैरान कुन है। ये कहानी इतनी मशहूर है कि अब इसे पूरे इलाके में एक लोक दास्तान की हैसियत हासिल हो चुकी है। अगरचे मुख्तलिफ़ लोगों के यहाँ इसकी जुज़ियात में थोड़ा बहुत फ़र्क है, वैसा ही फ़र्क जैसा लोक दास्तानों में अमूमन होता है। मुमकिन है इसमें थोड़ा बहुत मुबालगा भी शामिल हो, लेकिन अपनी रूह में ये बिल्कुल हकीकी है, उतनी ही हकीकी जितना मौत का सामना करता मेरा ये वजूद। मैंने अगरचे थोड़े बहुत फ़र्क के साथ इसे बहुत से लोगों से सुना, लेकिन बाबा जमालदीन से, जो रिश्ते में मेरा दादा लगता था, मैंने ये कहानी इतनी मर्तबा सुनी कि उसकी ज़बानी सुनी हुई पूरी की पूरी कहानी अपनी तमाम तर जुज़ियात के साथ मेरी मादूम होती याददाश्त में अब भी महफूज है, और मेरी मौत के बाद भी जब तक मेरा दिमाग ज़िंदा है। कि मैंने किसी किताब में पढ़ा था कि मरने के बाद भी आदमी का दिमाग कुछ देर के लिए ज़िंदा रहता है।
महफूज रहेगी। बाबा जमाल दीन, जिसने अपनी ज़िंदगी का कुछ हिस्सा इसी जंदर पर गुजारा, एक जज्ब के से आलम में ये कहानी यूं सुनाता था जैसे ये सब उसका आंखों देखा हो। हालांकि वो इसके दो किरदारों में से एक का पोता था और जब ये वाक़या पेश आया था उस वक्त ये दोनों किरदार कुंवारे थे। बाबा जमाल दीन के बकौल, ये उन दिनों की बात है जब हमारे ख़ानदानी जंदर से पूरे एक मील के फासले पर नदी के बहाव की उल्टी जानिब एक ही जंदर होता था जो इलाके के राजा की मिल्कियत था। ये राजा था तो मुसलमान, लेकिन इसे मकामी सिख हुकूमत की पूरी पुश्त पनाही हासिल थी और उन्होंने इसी के ज़रिए इस दूर दराज इलाके पर अपना मुकम्मल तसल्लुत जमा रखा था। जंदर के पाट उन दिनों भी दो तारों के इसी मकाम पर तराशे जाते थे जहां ये नदी अपना वजूद कोहे रमियाल के दूसरी तरफ बहने वाली नदी नीला में गुम करती है। चूँकि उन दिनों छकड़े वगैरह नहीं होते थे, इसलिए इन पाटों को वहां से लाने के लिए आदमियों की एक पूरी टोली जाती थी जो इन पहियानुमा पाटों के वुस्त में मौजूद सुराखों में काहू का मजबूत बाला डालकर उन्हें हमवार ज़मीन पर पहिए की तरह चलाकर लाया करते थे और जहां कहीं ज़मीन की सतह नाहमवार होती उन्हें कंधों पर उठाकर चल देते थे। फासला जितना ज़्यादा होता उतने ही ज़्यादा आदमी इस काम के लिए साथ लेकर जाना पड़ते थे कि जब एक टोली थक जाए तो दूसरी उसकी जगह ले ले और थकन उतारने में वक्त ज़ाय न हो। सन 1841 में होने वाली शदीद बारिशों के बाइस हज़ारा में बहने वाली दूसरी नदियों की तरह इस नदी में भी शदीद सैलाब आया था, जिसके बाइस पानी ने जंदर को उसके भारी पाटों समेत न सिर्फ बुनियादों से उखाड़ फेंका था बल्कि उसका सारा मलबा भी अपने साथ बहा कर ले गया था। पानी उतरने के बाद जंदर को असर नौ तामीर किया गया और उसके लिए दो तारों के मकाम पर नए पाट तरशवाए गए। कमरे की तामीर और दीगर ज़रूरी कल पुर्ज़ों की तनसीब के बाद जब इन पाटों को उठाकर लाने का मरहला आया तो एक सुबह दो दर्जन के करीब लोगों को पाटों की जोड़ी लाने दो तारों रवाना किया गया, जिनमें मेरा दादा मोहम्मद खान और उसका बड़ा भाई अहमद खान भी शामिल था। मेरे दादाओं को छोड़कर बाकी तमाम लोग राजा की अपनी ज़ात बिरादरी के थे। शाम ढले जब ये काफिला जंदर के पाटों की जोड़ी लेकर वापस पहुंचा तो उनकी खूब आओ भगत की गई। उनके लिए देसी घी में तरह तरह के खाने पकाए गए और खुसूसी मिठाई भी तैयार की गई। जब खाने की मेज़ पर बैठने की बारी आई तो उन्होंने इन दोनों भाइयों को खाने के बड़े कमरे में बिठाने के बजाय बाहर बरामदे में बिठाया और खुसूसी तौर पर पकाए गए खाने के बजाय उन्हें लस्सी में पका हुआ सरसों का साग, और मकई की चंद रोटियां दी गईं। उन्होंने खामोशी से खाना खाया और वहां से निकल आए। अगले दिन जब राजा के आदमी पाटों की तनसीब के लिए मिस्त्रियों को साथ लेकर जंदर पर पहुंचे तो जोड़ी में से एक पाट गायब था। वो काफ़ी देर उसे इधर उधर झाड़ियों में तलाश करते रहे कि मबादा किसी ने उन्हें कहीं लुढ़का दिया हो, लेकिन तलाश बिस्यार के बावजूद जब उसका कहीं नामो निशान न मिला तो उन्होंने इसकी इत्तला फ़ौरन राजा को दी। राजा ये नई कहानी सुनकर बहुत परेशान हुआ, क्योंकि इलाके के राजा की किसी चीज़ की और वो भी इतनी अहम और कीमती चीज़ की चोरी कोई मामूली वाक़या नहीं था। इससे पहले किसी शख्स को उसकी शमलात में से बग़ैर पूछे कुल्हाड़ी के लिए काहू का एक दस्ता काटने की भी हिम्मत नहीं हुई थी। इस वाक़े की खबर जंगल की आग की तरह फ़ौरन इलाके भर में फैल गई और शाम तक इलाके के तमाम लोग उसके घर इस चोरी का अफसोस करने पहुंच गए। उनमें से कुछ ऐसे भी थे जिनके दिल में इस वाक़े के रूनुमा होने से लड्डू फूट रहे थे, लेकिन इस ख्याल से कि अफसोस के लिए ना जाने की सूरत में कहीं इस चोरी का इल्ज़ाम उन्हीं के सर न मंड दिया जाए, अपने तमाम ज़रूरी काम छोड़कर राजा की हवेली पहुंच गए। राजा ने अपने बंदे इधर उधर भिजवाए, ख़ासकर उन लोगों के घरों में जिन पर उसे शक था या जिनके बारे में उसे इत्तला थी कि वो इर्द गिर्द के देहात में छोटी मोटी चोरियां चकारियां करते रहते हैं, लेकिन पाट की बरामदगी कहीं से भी न हो सकी। वो अगले दो रोज़ पूरी पूरी रात न सो सका। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि इतना ख़तरनाक काम कौन कर सकता है। इस वाक़े के तीसरे रोज़ उसका एक रिश्तेदार जो पाट लेकर आने वाली टोली की आओ भगत में पेश पेश था, उसे अफसोस के लिए बैठे हुए लोगों में से उठाकर परे ले गया और इस यकीन का इजहार किया कि ये चोरी उन्हीं दो आदमियों ने की होगी जिन्हें पाट लाने के लिए दो तारों के मकाम पर साथ ले जाया गया था। लेकिन राजा ने इस इम्कान को फ़ौरन रद्द कर दिया, क्योंकि वो सोच भी नहीं सकता था कि वो लोग जो उसके सामने सर भी नहीं उठा सकते इतना बड़ा कदम उठाने की जुर्रत कर सकते हैं। जब राजा के रिश्तेदार ने बार बार इसरार किया और उसे उनके बारे में वो कहानी भी सुनाई जो दबे लफ्ज़ों में गर्दिश करती रही थी कि उनका ताल्लुक़ उस कबीले से है जिन्होंने दस साल पहले बालाकोट में होने वाली जंग में सैयद अहमद बरेलवी का साथ दिया था, और ये कि वो दोनों ख़ुद भी उस जंग में सिखों के ख़िलाफ़ सफ़ारा हुए थे, और जब फ़तह सिख अफवाज का मुक़द्दर बनी और उन्होंने उस कबीले के तमाम मौज़ात को नज़र आतिश कर दिया तो उन दोनों ने फ़रार होकर इस इलाके में पनाह ली और गुज़श्ता आठ दस सालों से इसी इलाके में आबाद हैं। तो वो उन्हें बुलाकर पूछगछ करने पर राज़ी हो गया। उन्हें बुलाने के लिए फ़ौरन एक बंदा रवाना किया गया जो अगले दो घंटों में उन्हें लेकर हवेली में हाजिर हो गया।
अपने अजीज़ की सुनाई हुई कहानी के बावजूद चूंकि राजा को यकीन था कि पाट को गायब करने में उन दोनों का हाथ नहीं, इसलिए उसने अलग कमरे में ले जाकर उनसे तफ्तीश करने के बजाय वहां मौजूद लोगों के सामने ही उनसे पूछगछ करने का फैसला किया, ताकि जब वो कांपती हुई आवाज़ और खौफ से लरसते हुए जिस्मों के साथ इस इल्ज़ाम की तरदीद करें तो बाकी लोगों पर भी रोब पड़े और वो भी इबरत पकड़ें। लेकिन जो कुछ उसके साथ पेश आने वाला था वो उससे बिल्कुल बेखबर था। जब वो दोनों उसके सामने पेश किए गए तो वो कयाफा शनास होने के बावजूद उनके चेहरे पर वो तब्दीली महसूस नहीं कर सका जो तीन दिन पहले ही आ चुकी थी। जब उसने उन्हें एतमाद के साथ अपनी जानिब बढ़ते हुए देखा तो उसका यकीन और भी पुख्ता हो गया कि पाट गायब करने में इनका कोई हाथ नहीं, कि इलाके का राजा होने के नाते वो इससे पहले चोरी चकारी और इस नौइयत के कई मुकदमे निपटा चुका था और वो जानता था कि चोर चाहे कितना ही बहादुर क्यों ना हो, मुकदमे का सामना करते हुए अपना एतमाद खो बैठता है और कुदरती तौर पर उसके कदमों में एक लर्जिश सी आ जाती है। और जैसा कि उसे बताया गया था, उन दोनों का ताल्लुक तो था ही एक ऐसे कबीले से जिसके अफराद बालाकोट में होने वाली जंग के बाद मारे मारे फिर रहे थे और इस खौफ से कि कहीं पकड़े ना जाएं मुंह छुपाते फिर रहे थे। अब वो जहां जहां आबाद थे वहां की अक्सरियत से दब कर रहते थे और उसे हर तरह से खुश रखने की कोशिश करते थे। वो दोनों भाई अगरचे कसरती बदन के मालिक थे और उनकी उम्रें तीस से पैंतीस साल के दरमियान थीं, लेकिन अपने चेहरे मोहरे से वो अपनी उम्र से कम अज़ कम दस बारह साल बड़े नज़र आते थे। उनका लिबास फटा पुराना और मैला था और उन्होंने सर पर बुजुर्गों की तरह मैली कुचैली पगड़ियां बांधी हुई थीं। अपनी उम्र से बड़े लगने में उनकी उन पगड़ियों का भी हाथ था। राजा ने एक नज़र दोनों के चेहरे पर डाली जहां सुकून और इत्मीनान की झलक वाज़ेह तौर पर झलक रही थी। चुनांचे उसने उन पर चोरी का बराह रास्त इल्ज़ाम लगाने के बजाय गवाह के तौर पर उनसे पूछगछ करने का इरादा किया। जो पार्ट कल तुम लोग हमारे लोगों के साथ मिलकर दो तारों के मकाम से लाए थे, उनमें से एक अगली ही सुबह वहां से गायब था। तुम लोगों ने उसे किसी को ले जाते हुए तो नहीं देखा? उसे हम दोनों उसी रात वापस दो तारों छोड़ आए थे। दोनों ने एक साथ बुलंद आवाज में एतमाद के साथ कहा। उनके ऐसा कहने की देर थी कि मजमे में से कहकहे बुलंद होना शुरू हो गए। खुद राजा, जो अपना रोब बरकरार रखने के लिए संजीदा होने की कोशिश कर रहा था, जोर जोर से हंसने लगा। काफी देर तक उनके कहकहों से हवेली के दरो दीवार गूंजते रहे। और कौन कौन साथ था? थोड़ी देर बाद जब माहौल संजीदा हुआ तो राजा के एक अजीज ने उनसे पूछा। कोई भी नहीं, बस हम दोनों ही थे, दोनों ने एक साथ जवाब दिया, जिस पर एक मर्तबा फिर कहकहे बुलंद हुए। किसी को यकीन ही नहीं आ रहा था कि ऐसा हो सकता है।
अच्छा ये बताओ तुमने ये काम क्यों किया? राजा ने अजराह मजाक उनसे पूछा। उस हद तक की वजह से जो उस दिन आपने हमें दूसरों से अलाहिदा बिठाकर और हमें रूखी सूखी देकर की थी। हमें इसी बात का गुस्सा था। हमने आपका दिया हुआ खाना बमुश्किल हल्क से उतारा और घर की राह ली। जब हम घर पहुंचे तो हमारे बदन गुस्से से कांप रहे थे। यहाँ तक कि जब हम अपनी अपनी चारपाइयों पर लेटे तो हमारे बदनों की थरथराहट से चारपाइयाँ भी कांपने लगी थीं। हम आध घंटे तक चारपाइयों पर लेटे थरथराते जिस्मों के साथ छत को घूरते रहे। हमें लगा जैसे छत भी हमारे साथ रवा रखे जाने वाले हतक आमेज रवैये से थरथरा रही है, और अगर हमने अपना गुस्सा किसी तरह ना उतारा तो यह हमारे ऊपर गिर पड़ेगी। अचानक हम दोनों खौफजदा होकर एक झटके के साथ उठ बैठे। मेरे जहन में फ़ौरन ख्याल आया कि इस गुस्से का एक ही हल है कि हम उनमें से एक पार्ट अभी और इसी वक्त वापस वहीं छोड़ाएं जहां से हम दूसरे लोगों के साथ उसे उठाकर यहाँ लाए थे। मैं अपने इस ख्याल का इजहार मोहम्मद खान से करने ही वाला था कि उसने यही तजवीज़ मेरे आगे रख दी। हम उसी वक्त उठे और थरथराते जिस्मों के साथ जंदर पर पहुंचे और पाटों के पास ही पड़े काहू के दो बालों में से एक जो हमें ज़्यादा मजबूत दिखाई दिया उठाया, उसे पाट के सुराख के आर पार किया और उसे कंधों पर उठाकर चल पड़े। तकरीबन हर मील के बाद हम पाट उतार कर ज़मीन पर रखते, कुछ देर आराम करते और फिर उठाकर चल पड़ते। सुबह जब पाँव फट रही थी हम दो तारों पहुंच चुके थे। बड़े भाई ने पूरा एतमाद लहजे में पूरी कहानी सुनाई तो राजा लहू के घूंट पीकर रह गया। राजा को गुस्सा पाट वापस ले जाने के हवाले से सुनाई जाने वाली उस कहानी पर नहीं था, क्योंकि उस समय सबको यह कहानी झूठी लगी थी। उसे गुस्सा उनके गर्दन अकड़ाकर बात करने पर था। इससे पहले तो उसकी अपनी बिरादरी में से किसी को भी ये जुर्रत नहीं हो सकी थी कि वो उसकी आंखों में आंखें डालकर बात कर सके, और वो दोनों तो थे ही इस इलाके में अजनबी, जिनके नाम एक बालिश्त भी ज़मीन नहीं थी। उसे अपना रोब और दबदबा, जिसकी बदौलत वो इलाके पर राज करता था, खतरे में पड़ता हुआ महसूस हुआ। लेकिन चूंकि हवेली में बैठे हुए तमाम लोग उन दोनों को पागल समझ रहे थे, इसलिए उन पागलों पर इस तरह हाथ उठाने में उसे अपनी हतक महसूस हो रही थी। अचानक उसके जहन में उन्हें सज़ा देने की एक तरकीब सूझी, जिसने आगे चलकर इस जंदर की बुनियाद रखने में बुनियादी किरदार अदा किया। वो अचानक अपनी कुर्सी से उठा, उन दोनों समेत वहां बैठे तमाम लोगों को साथ लिया और जंदर की तरफ चल पड़ा।